हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को एक बार फिर आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग इस वीडियो में लाभ और हानि के चैप्टर को सॉल्व करेंगे, जो कि ssc gd की जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उसको ध्यान में रख करके स्पेशली यह सेशन डिजाइन किया गया है। इस सेशन में हम टोटल 25 क्वेश्चन लाभ हानि और कुछ क्वेश्चन जो है परसेंटेज के भी होंगे। ठीक है, तो परसेंटेज के और लाभ हानि के कुल हम लोग 25 सवाल को सॉल्व करेंगे, जिसको आपको सॉल्व करने से आपका लाभ और हानि का सारा कंसेप्ट आपको इस 25 क्वेश्चन के सॉल्व करने में क्लियर हो जाएगा। ठीक है, ये चैप्टर काफ़ी ही इंपॉर्टेंट है सभी एसएससी के एग्जाम के लिए। ठीक है, लेकिन ये जीडी के एग्जाम के लिए कुछ ज़्यादा ही स्पेशल है, क्योंकि इस चैप्टर से करीब 5 से लेकर के 7 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। 20 क्वेश्चन के सेट में 5 से 7 क्वेश्चन एक ही चैप्टर से पूछे जाना ये काफ़ी ही इंपॉर्टेंट है। यानी समझ सकते हैं इसका कितना वेटेज। हम 25 क्वेश्चन ऐसे इस सेशन में रखे हैं जो कि प्रीवियस ईयर बेस्ड है। ठीक है, प्रीवियस ईयर बेस्ड है, इसको आप सॉल्व कर सकते हैं। सॉल्व करने से आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा इस तरह के जो सवाल पूछे जाते हैं उसको सॉल्व करने में। इसको आप practice set के रूप में भी ले सकते हैं, लाभ हानि के चैप्टर को practice set के रूप में ले सकते हैं। ये हमारा सेट नंबर 2 है। इससे पहले हम समय और कार्य के सेट 1 को कंप्लीट करवाया है इस चैनल पे। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक दिया हुआ है, वहां से भी देख सकते हैं। ठीक है, अगर आप इस चैनल पे नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, ठीक है, ताकि आपको आगे आने वाली वीडियो के बारे में जानकारी मिल सके। चलिए अब हम लोग पहले क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है, एक डीलर एक वस्तु पर बहत्तर हजार रुपये के अंकित मूल्य पर 20% की छूट दी। फिर क्या कहता है, 10% की हानि व्यय की। अंकित मूल्य पर उसे कितने छूट देनी चाहिए जिससे उसे वस्तु पर 440 रुपया का लाभ हो। देखिए पहले ही क्वेश्चन में हम ये लाभ और हानि के सारे कॉन्सेप्ट इस पे अप्लाई हो जाएंगे। ठीक है, तो आप आराम से इस वीडियो को देखिए, आपको हर एक चीज समझ, समझ में आएगा। देखिए पहले क्या कहा गया है, बहत्तर हजार रुपया का अंकित मूल्य है। ठीक है, अंकित मूल्य हमारा कोई सामान है उसका अंकित मूल्य है बहत्तर हजार रुपया। ठीक, अब आगे कहा गया है 20% की छूट देती है। ठीक है, 20% की छूट मतलब एसपी आ जाएगा, एसपी हो गया 20% का छूट का मतलब। देखिए अगर हम 20% को अगर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते तो क्या होता है, एक बट्टे पाँच, मतलब अगर 5 रुपया का कोई सामान है, 5 रुपया का कोई सामान है, 20% छूट देने का मतलब क्या होगा, इसको 5 माइनस एक मतलब 4 रुपया में उसको बेचने होंगे। यही है, मतलब आपका 5 रुपया अगर मार्क प्राइस है तो सेलिंग प्राइस कितना होगा, 4 रुपया। 5 का वैल्यू ये दिया हुआ है तो 4 का वैल्यू कितना होगा। तो देखिए क्या करना है आपको, इसको आप बहत्तर हजार को 5 से डिवाइड कर लीजिए और 4 से मल्टीप्लाई कर लीजिए। ठीक, तो कितना हो जाएगा आपका, देखिए बहत्तर हजार को, बहत्तर हजार को 5 से डिवाइड और 4 से मल्टीप्लाई, देखिए इसको 2 से मल्टीप्लाई ऊपर 2 से मल्टीप्लाई नीचे में आसान हो जाएगा, 10 हो जाएगा ये, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल। ठीक है, अब देखिए 72 को आप 8 से मल्टीप्लाई कर लीजिए तो कितना हो जाएगा, आठ दूनी सोलह का छः, आठ सौ छप्पन एक संतावन, ये और ये हो जाएगा आपका इतना सत्तावन हजार छह सौ रुपया इसका हो गया सेलिंग प्राइस। आगे देखिए, अब आगे कहा गया है आपको कि देखिए दस प्रतिशत की हानि व्यय करती है, ठीक है। अब यहाँ से क्या निकालेंगे हम लोग, सीपी, ठीक। सीपी कम, देखिए दस परसेंट को क्या लिखेंगे हम फ्रैक्शन में, एक बटे दस। अगर सीपी दस रुपया है, अगर हानि हो रहा है तो क्या बोलेंगे हम, इसको एक माइनस कर देंगे, मतलब नौ रुपया में इसको बेच रहा है। यही नौ रुपया का वैल्यू, नौ का वैल्यू इतना दिया है, दस का वैल्यू हमें निकाल देंगे तो हमारा सीपी आ जाएगा। मतलब इसको नौ से डिवाइड कीजिए, देखिए नौ से डिवाइड कीजिए तो कितना आ जाएगा, नौ छके नौ छः चौवन, तीन छत्तीस, नौ चौका छत्तीस, ये हो गया दस से फिर मल्टीप्लाई कीजिए चौंसठ हजार, मतलब सीपी आपका आ गया चौंसठ हजार, ठीक है। देखिए हम एमपी से एसपी निकाल लिए और सीपी निकाल लिए, कोई फार्मूला यूज नहीं कर रहे हैं, सिर्फ हम परसेंटेज का यहाँ यूज कर रहे हैं, परसेंटेज को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के बाद। देखिए आगे कहा गया है, अब कहा गया है अंकित मूल्य पर उसे कितने छूट देनी चाहिए जिससे कि उसे चार सौ चालीस रुपया का लाभ होना चाहिए। अब देखिए नया एसपी क्या जाएगा, नया एसपी क्या जाएगा, इसको चार सौ चालीस रुपया लाभ पर बेचने के लिए कितना करना पड़ेगा, चौंसठ हजार प्लस चार सौ चालीस, इस पे और ज्यादा लेंगे तब इसके इतना चार सौ चालीस रुपये का लाभ होगा, ठीक है, तो चार सौ चालीस हो गया। अब कहा कितने प्रतिशत की छूट देने होंगे, देखिए एमपी हमारा बहत्तर हजार रुपया है, मतलब मार्क प्राइस हमारा बहत्तर हजार रुपया है, इसको इतने में बेचने हैं तो कितने प्रतिशत की छूट होगी, तो छूट कितना हो जाएगा, देखिए बहत्तर हजार आ जाएगा हमारा नीचे में, तो बहत्तर हजार हम लिख लेंगे नीचे में, कितने छूट हो जाएंगे, देखिए बहत्तर हजार माइनस इतना करना है, तो कितना होगा, बहत्तर हजार माइनस चौसठ हजार कितना हो जाएगा, आठ हजार, फिर आठ हजार में से चार सौ चालीस को माइनस कीजिए, देखिए आठ हजार में से आप आठ हजार में से चार सौ चालीस को आप माइनस कर देखिए तो आठ हजार में से पहले चार सौ माइनस कितना हो जाएगा, छिहत्तर सौ, फिर छिहत्तर में से चालीस माइनस कितना हो जाएगा, पचहत्तर सौ साठ, पचहत्तर सौ आपका साठ आ गया। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए, ये आपका इनको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर लीजिए, देखिए दो जीरो एक तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल, देखिए नौ से कट रहा है तो नौ से काटिए, नौ आठ बहत्तर, नौ चौका छत्तीस, नौ आठ बहत्तर, देखिए फिर से क्या कट जाएगा ये चार से तो इक्कीस, और ये कितना जाएगा दो, मतलब इक्कीस बट्टे दो, मतलब टेन पॉइंट फाइव प्रतिशत की छूट देनी होगी। समझ गए होंगे। ये क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी था, लेकिन देखिए इस तरह के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं एग्जाम में, जो कि जीडी का सेम क्वेश्चन ये जीडी में पूछा गया है। तो इस तरह के सवाल को आप ऐसे सॉल्व कर सकते हैं, थोड़ा सा कैलकुलेशन आप फास्ट रखेंगे तो आप फास्ट इसको जल्दी सॉल्व कर सकते हैं। तो ये पहला क्वेश्चन कंप्लीट हुआ, इसी पहले ही क्वेश्चन में आपका सारा कॉन्सेप्ट लगभग लगभग क्लियर हो गया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। देखिए सेकंड नंबर क्वेश्चन है, दिव्या ने एक कार तीन लाख पचास हजार में खरीदी, ठीक, तीन लाख पचास हजार में खरीदी और चार लाख पैंतीस हजार में उसको बेच देती है। तो पूछा गया है लाभ प्रतिशत। देखिए लाभ क्या होता है कि देखिए लाभ अगर हमको निकालना हो, अगर सीपी अगर एक्स है और सेलिंग प्राइस वाई है तो लाभ कितना हो जाएगा, लाभ कितना होगा वाई माइनस एक्स, ठीक है, वाई माइनस एक्स। अगर हमसे पूछे लाभ प्रतिशत निकालना है तो क्या लिखेंगे, नीचे में सीपी और जितना का लाभ हुआ ऊपर इंटू हंड्रेड कर देंगे तो प्रतिशत में आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए तीन सौ तीन लाख पचास हजार में खरीदा है और चार लाख पैंतीस हजार में बेचा, तो लाभ कितना हो जाएगा, प्रॉफिट जो हो जाएगा कितना हो जाएगा, प्रॉफिट कितना होगा, चार लाख पैंतीस हजार माइनस तीन लाख पचास हजार, तो कितना हो जाएगा आपका, हो जाएगा पचास तीस पैंतीस, मानी पचासी हजार का क्या हो जाएगा इसका प्रॉफिट हुआ। प्रॉफिट हुआ कितने में, तो तीन लाख पचास हजार में। बस इसी को आपको सॉल्व करना है, पाँच से काटिए जगह सत्तर पच्चीस पचासी और सात यहाँ पर, चलिए सात दूनी चौदह, चौदह हो जाएगा, ये हो जाएगा फिर आपका तीन तीस, सात चौका अट्ठावन, चौबीस पॉइंट समथिंग आपका ये ऑप्शन नंबर वन में दिया है जो कि करेक्ट होगा। ठीक, क्वेश्चन नंबर थ्री को देखिए, ए जो है वेतन का पैंतालीस प्रतिशत भोजन पे खर्च करता है और अपने वेतन का पाँच प्रतिशत वृद्धा आश्रम में दान कर देता है। वह भोजन तथा वृद्धा आश्रम पर कुल अट्ठाईस हजार पाँच सौ रुपया खर्च करता है, तो ए की आय क्या होगी। देखिए अपने वेतन का पैंतालीस परसेंट कहाँ खर्च करता है, पैंतालीस परसेंट करता है भोजन पे और पाँच परसेंट करता है वृद्धाश्रम पर, कुल मिलाकर के पचास परसेंट इन्होंने खर्च कर देता है। यही पचास परसेंट का वैल्यू आपको दिया हुआ है अट्ठाईस हजार पाँच सौ, तो अगर पचास परसेंट का वैल्यू इतना दिया है तो हंड्रेड परसेंट का वैल्यू कितना होगा, इसी को हम डबल कर लेंगे, मतलब ये हो जाएगा कितना संतावन हजार। ठीक है, संतावन हजार इसका क्या हो जाएगा, ये आय हो जाएगा। ठीक है, संतावन हजार ऑप्शन नंबर दो में दिया हुआ है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चार को देखना है। क्वेश्चन नंबर चार में है, एक दुकानदार जो है अपने वस्तु पर चालीस प्रतिशत की छूट देता है, उसके बाद भी क्या है बीस प्रतिशत का लाभ अर्जित करता है। अगर चौबीस सौ रुपया अंकित मूल्य वाले एक वस्तु के लिए दुकानदार कितना क्रय मूल्य भुगतान करता है। देखिए अगर हमारे पास मार्क प्राइस दे दिया है चौबीस सौ रुपया है, ठीक, अब कहा गया है चौबीस सौ रुपया पे आपको चालीस परसेंट का छूट मिल जाता है। चालीस परसेंट छूट का मतलब क्या हो जाएगा, टोटल का कितना लेगा, सिर्फ साठ परसेंट लेगा, मतलब चौबीस सौ रुपया मार्क प्राइस है तो कितना जाएगा इसका साठ परसेंट कितना होगा, वही उसका क्या हो जाएगा एसपी हो जाएगा। साठ परसेंट को क्या लिखेंगे फ्रैक्शन में, तीन बट्टे पाँच। ठीक है, फ्रैक्शन कैसे कन्वर्ट करते हैं हम लोग, देखिए साठ है, साठ को हंड्रेड से डिवाइड कर दीजिए, कर देंगे, इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में कर लीजिएगा तो आपका तीन बटे पाँच आ जाता है। इस तरह से अगर आप फ्रैक्शन को याद रखेंगे जल्दी क्वेश्चन सॉल्व होगा। देखिए तो अब इसको डिवाइड कर लीजिए तो कितना होगा, फोर्टी एट, चार सौ अस्सी इंटू तीन, मतलब आपका आ जाएगा जीरो आठ छः चौबीस का चार, ये जाएगा बारह दो चौदह, मतलब चौदह सौ चालीस रुपया आ जाएगा आपका सेलिंग प्राइस। अब कहा गया है क्या बीस परसेंट का ये इतना में बेचता है तो बीस परसेंट का लाभ होता है। बीस परसेंट का मतलब एक बट्टे पाँच, मतलब पाँच रुपया का अगर कोई सामान है बीस परसेंट लाभ प्राप्त करने के लिए कितना बेचना पड़ेगा, पाँच प्लस एक मतलब छः रुपया में। यही छः का वैल्यू आपको कितना दिया हुआ है चौदह सौ चालीस, तो पाँच का वैल्यू कितना होगा, सीपी कितना जाएगा, इसको छः से डिवाइड, इसको पाँच से मल्टीप्लाई कर लीजिए। देखिए तो आ जाएगा आपका छः दूनी बारह, छः चौका चौबीस, दो सौ चालीस इंटू पाँच आप कर लीजिए तो आपका आंसर आ जाएगा जीरो पाँच चौका बीस और ये हो जाएगा आपका दस दो बारह सौ, मतलब बारह सौ में इसका क्रय मूल्य होगा इसका बारह सौ रुपया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चार आपका कंप्लीट हुआ। क्वेश्चन नंबर पाँच देखिए, मोहन एक टेबल को अट्ठाईस सौ बत्तीस पर बेच रहा है, यदि उसका लाभ अठारह प्रतिशत है तो उसका क्रय मूल्य क्या होगा। ठीक है, देखिए।
एसपी जो दिया हुआ है 2832 दिया हुआ है। ये 2832 में बेचने के बाद 18% का लाभ होता है। 18% का लाभ का मतलब क्या होगा, अठारह बटे हंड्रेड, मतलब अगर कोई सौ रुपया का सामान है, 18% लाभ कमाने के लिए इसको 118 रुपया में बेचना होगा। ठीक है, 118 का वैल्यू आपको ये इतना दिया हुआ है, तो 100 का वैल्यू क्या होगा यही निकालने हैं। ठीक है, अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए पहले आप इसको काटिए तीन से, सबसे पहले आप देखिए दो से काटिए तो आपको हो जाएगा ये फिफ्टी नाइन, दो से काटने चौदह, ये हो जाएगा सोलह। ठीक है, देखिए एग्जैक्टली कट रहा है, तो लास्ट में क्या आ जाएगा आपका चार बार में, देखिए काटिए इसको दो बार, पहले तीन से नहीं कटेगा तो दो, तो कितना हो जाएगा एक सौ अट्ठारह, एक सौ अट्ठारह माइनस एक सौ इकतालीस कितना हो जाएगा आपका तेईस, लास्ट में हो गया छः। अब देखिए दो छत्तीस मतलब चार बार में कट जाएगा, मतलब चौबीस इंटू सौ मतलब चौबीस सौ आपका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, एक कपड़े की दुकान ने शर्ट पर तीस प्रतिशत की छूट की घोषणा करती है। ठीक है, रिबान छूट में आठ सौ दस रुपया बचाना चाहता है। ठीक है, ऐसा करने के लिए उसे कितने शर्ट खरीदने चाहिए यदि प्रत्येक शर्ट का अंकित मूल्य देखिए पाँच सौ चालीस रुपया है। ठीक है, एक शर्ट का अंकित मूल्य पाँच सौ चालीस रुपया है और इस पे कहा गया है तीस प्रतिशत की छूट दी जाती है, तो तीस परसेंट का छूट का मतलब ये हो गया पाँच सौ चालीस इंटू थ्री थर्टी बटे हंड्रेड मतलब आपका एक सौ बासठ, यही होगा एक सौ बासठ रुपया एक शर्ट पे बचता है। कुल कितना बचाना चाहता है यह आठ सौ दस रुपया। ठीक है, आठ सौ दस रुपया बचाना चाहता है तो कितने शर्ट लेने पड़ेंगे? एक शर्ट पे एक सौ बासठ रुपया बच रहा है तो आठ सौ दस रुपया बचाने के लिए इसको एक सौ बासठ से इसको डिवाइड कर देंगे, मतलब आपका आ जाएगा पाँच शर्ट, मतलब पाँच शर्ट इसको खरीदने होंगे, तब जाकर के क्या होगा इसको आठ सौ दस रुपया बचेगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, एक दुकानदार बारह प्रतिशत के लाभ पर सामान को बेचता है, ठीक है, और वास्तविक वजन से पंद्रह प्रतिशत कम वजन को उपयोग में लाता है तो उसका प्रतिशत लाभ देखिए। देखिए इस तरह के सवाल को आप देखिए सेकंड में कैसे सॉल्व कर सकते हैं, बेस्ट ट्रिक में बताता हूँ। देखिए लाभ और कितना कम ऐड किया है उसको आप क्या करना है, जोड़ लेना है। देखिए तो बारह प्लस पंद्रह कितना हो जाएगा सत्ताईस, डिवाइड किसे करना है, कितना कम तोला है उसको हंड्रेड में से माइनस कर लेना है, तो कितना हो जाएगा हंड्रेड माइनस पंद्रह मतलब पचासी इंटू हंड्रेड, बस इतना करना है। इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं करना है। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा तो आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा। ठीक है, देखिए आप सॉल्व करेंगे, देखिए सत्रह ये हो जाएगा आपका बीस, मतलब पाँच सौ चालीस को आप सत्रह से डिवाइड किए, सत्रह तिया इक्यावन, सत्रह तिया हो गया आपका इक्यावन हो गया, यहाँ पर फिर तीन से फल तीस, सत्रह एकम thirty one point seven six के आसपास आपका करेक्ट आंसर आएगा। ठीक है, ये तो आपका हो गया क्या ट्रिक पे डायरेक्ट फार्मूला आपको याद है तो इसे सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन फार्मूला आपको ये इस तरह का फार्मूला आया कैसे तो हम आपको इसका बेसिक भी बता देते हैं। ठीक है।
चलिए अब हम इसको देखिए बेसिक से सॉल्व करेंगे, तो कैसे सॉल्व करेंगे देखिए, सपोज के कर देखिए बारह, देखिए अगर मान लेते हैं, पहले यहाँ देखिए सीपी को हम देख लेते हैं, पहले सीपी है, ये सीपी है। अगर देखिए हजार ग्राम का कोई सामान है, ठीक है, हजार ग्राम के सामान का सीपी हम ले ले हैं एक सौ रुपया, ठीक, तो एसपी क्या हो जाएगा हजार ग्राम का, हजार ग्राम का एसपी अगर बारह प्रतिशत लाभ कमाना चाहता है, अगर बारह प्रतिशत लाभ कमाना चाहता है तो एक सौ बारह रुपया में इसको बेचेगा, ठीक है, लेकिन वजन इसको देगा हजार ग्राम। लेकिन क्वेश्चन आगे कहा गया है अगर पंद्रह प्रतिशत कम वजन देता है, यहाँ पर हजार ग्राम वजन नहीं दिया है, दिया कितना है पंद्रह परसेंट कम, मतलब कितना हो जाएगा आठ सौ पचास ग्राम ही वजन दिया है, ठीक है। तो देखिए आठ सौ पचास ग्राम का सीपी कितना होगा, उसी पर प्रॉफिट निकालेंगे। ये हजार ग्राम का सीपी है, मतलब कॉस्ट प्राइस है सौ रुपया, तो आठ सौ पचास ग्राम कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा पचासी रुपया, ठीक है। यहाँ से हमारा एक सीपी ये आ गया, मतलब पचासी रुपया सीपी है, एसपी हमारा बारह रुपया, एक सौ बारह रुपया है, तो प्रॉफिट परसेंटेज कितना होगा, तो कितना हो जाएगा सीपी मतलब पचासी, कितने का प्रॉफिट हुआ एक सौ बारह माइनस पचासी मतलब सत्ताईस इंटू हंड्रेड कर लेंगे। बस देखिए सेम यही फॉर्मूला अप्लाई किए थे, यही आपका घुमा फिरा कर यही आएगा, तो इसको आप याद रख लेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए, एक डीलर अपने माल पे क्रय मूल्य से पंद्रह प्रतिशत अधिक अंकित करता है, फिर वह बीस परसेंट की छूट देता है, तो हानि प्रतिशत निकालना है। तो देखिए या तो एक ऐसे कर लीजिए, कोई सौ रुपया का एमपी है, ठीक है, सौ रुपया का है, उस पर क्या है एक सौ पंद्रह रुपया अधिक अंकित करने का मतलब हो गया एक सौ, सॉरी पंद्रह परसेंट अधिक अंकित करने का मतलब एक सौ पंद्रह रुपया, एक सौ पंद्रह रुपया पर फिर क्या है इसको बीस परसेंट छूट, मतलब बीस परसेंट छूट का मतलब हो गया आपका एक बट्टे पाँच, ही एक बट्टे पाँच रुपया छूट मतलब इसका चार बट्टे पाँच मतलब तेईस इंटू चार कर लेंगे, मतलब नाइन्टी टू रुपीज में इसको बेचता है, ठीक है। नाइन्टी टू में बेचेगा तो क्या होगा, इसको आठ परसेंट का सौ रुपया का सामान को नाइन्टी टू में बेचेगा तो आठ प्रतिशत का क्या हो जाएगा, इसको हानि होगा, ठीक है। एक तो ये था, दूसरा क्या था आपका, दूसरा फार्मूला से भी निकाल सकते थे इसको। फार्मूला का जब कभी भी सक्सेसिव इस तरह का दिया हुआ हो, देखिए तो क्या करना होता है, x plus X Y plus X Y by hundred, ठीक है। यहाँ पर प्लस के नेगेटिव साइन जो जब भी दिया हुआ, जो जैसे कि हानि दिया हुआ छूट के लिए, माइनस का हम उपयोग करेंगे। देखिए तो पंद्रह बीस परसेंट का माइनस, फिर देखिए प्लस और माइनस में बीस है, सो यहाँ पर बीस है तो बीस यहाँ कितना हो जाएगा माइनस, माइनस हो जाएगा, और बीस को पंद्रह से मल्टीप्लाई करेंगे तीन सौ इंटू हंड्रेड, मतलब देखिए पंद्रह माइनस बीस कितना हो जाएगा माइनस का पाँच, और ये कितना हो जाएगा माइनस तीन, मतलब माइनस आठ, मतलब आठ परसेंट की हानि होगा। ऐसे भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर दस को देखिए, काफी ही मतलब सिंपल सवाल है। बीमारी की वजह से एक व्यक्ति का भार अस्सी से घट करके अस्सी था पहले, घट कर कितना हो जाएगा चौंसठ के जी हो जाता है, तो भार प्रतिशत में कितना की कमी आएगी। देखिए अस्सी थी, कितना कम गया तो सोलह कम गया, इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर लीजिए, सोलह पाँच अस्सी होता है, मतलब बीस प्रतिशत की कमी भार में हुई है। ठीक, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए, हर्षी ने स्टोर से एक नई स्वेट शर्ट खरीदी जब वे चालीस प्रतिशत की छूट दे रहे थे, ठीक है। यदि स्वेट शर्ट का अंकित मूल्य उनतीस सौ रुपया, उनतीस सौ निन्यानवे रुपया है तो हर्षित ने छूट के साथ कितना भुगतान किया? तो देखिए उनतीस सौ रुपया, उनतीस सौ निन्यानवे रुपया का कोई सामान है, इसमें चालीस परसेंट का छूट का मतलब साठ परसेंट इसका लिया होगा, साठ परसेंट इसका लिया होगा, मतलब इसको वैसे ही बोल सकते हैं डायरेक्ट तीन बटे पाँच लिया होगा, ठीक है। तीन बटे पाँच लिया है तो अब इसको सॉल्व करना है आपको। देखिए क्या करना क्या है आपको, देखिए सबसे आसान तरीका ये होगा, इसको आप तीन हजार मान लीजिए, तीन हजार माइनस वन, ठीक है। फिर इसको जो है आप तीन बट्टे पाँच से अलग मल्टीप्लाई कर लीजिए और तीन बट्टे पाँच से इसको मल्टीप्लाई करके माइनस कर लीजिए, ठीक। तो आपका क्या हो जाएगा, देखिए तीन से तो कितना देखिए दस, ये होगा नौ दूनी अट्ठारह, ये हो गया आपका अठारह सौ माइनस एक को अगर थ्री पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स, अठारह सौ माइनस जीरो पॉइंट सिक्स मतलब सत्रह सौ निन्यानवे पॉइंट फोर सिक्स। ऐसे भी बिना कैलकुलेट, ज़्यादा कैलकुलेशन नहीं करना है, इस तरह से आप सॉल्व करके भी निकाल सकते थे। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को देखते हैं। एक व्यक्ति ने दो कुर्सियां सात सौ सॉरी चार सौ पचहत्तर में बेचती है, ठीक है। एक पर क्या है उसको पच्चीस प्रतिशत का लाभ होता है और दूसरे पर क्या है बीस प्रतिशत का हानि होता है। तो उसने दोनों कुर्सियों को अगर चार सौ पचहत्तर सॉरी पाँच सौ पचहत्तर में प्रत्येक को बेच, बेचा होता तो पूछा गया उसका लाभ और हानि प्रतिशत क्या होता, ठीक है। तो लाभ और हानि प्रतिशत निकालना। देखिए चार सौ पचहत्तर में एक कुर्सी को बेचता है, इस एक का क्या है पच्चीस प्रतिशत का लाभ। देखिए पच्चीस प्रतिशत का लाभ मतलब एक बटे चार, मतलब चार रुपये का सामान को पांच रुपये में बेचा। तो यहाँ से कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा, तो डिवाइडेड बाय पाँच इंटू फोर। एक को क्या है चार सौ पचहत्तर में बेचा, लेकिन इस पे क्या होता है कि बीस प्रतिशत का हानि मतलब एक बट्टे पाँच, मतलब पाँच रुपये का सामान को चार रुपये में बेचा, ठीक। इस तरह से आपका टोटल दोनों कुर्सी का सीपी आ जाएगा, ठीक है। अब इसको आप सॉल्व कीजिए। देखिए सॉल्व कैसे करेंगे, इसको आप डिवाइड कर लीजिए या फिर दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए। डिवाइड करेंगे कितना हो जाएगा, नौ पाँच पैंतालीस और पाँच पच्चीस गुने चार प्लस ये हो जाएगा आपका तेरह बारह नहीं होगा, ग्यारह चौक चौवालीस, ग्यारह चौक चौवालीस हो जाएगा ये, और प्लस यहाँ हो जाएगा तीन सात चौका अट्ठाईस पॉइंट फाइव इंटू फाइव, ठीक। ये हो जाएगा टोटल सीपी। अब दोनों को मल्टीप्लाई कर करके जोड़ लीजिए तो ये आपका हो जाएगा नौ चौक पाँच चौका बीस, नौ चौका छत्तीस, दो अड़तीस, तीन सौ अस्सी ये हो जाएगा, और ये हो जाएगा पाँच पच्चीस, सॉरी पाँच पच्चीस और सात पैंतीस दो सैंतीस, डेसिमल यहाँ जाएगा आपका सैंतीस और ग्यारह पचपन तीन अंठावन, यानी पाँच सौ सतासी पॉइंट इतना और तीन सौ अस्सी को जोड़ लीजिए। देखिए तो जोड़ लीजिए कितना जाएगा, पॉइंट सॉरी फाइव ये हो जाएगा, आठ सात ये हो जाएगा, आठ आठ सोलह ये हो जाएगा, पाँच तीन आठ एक नौ, नौ सौ सड़सठ पॉइंट फाइव रुपया टोटल क्या हो जाएगा, सीपी हो जाएगा। लेकिन कहा गया अगर पाँच सौ पचहत्तर रुपया में प्रत्येक को बेचता तो कितने की लाभ, मतलब एसपी क्या हो जाएगा पाँच सौ पचहत्तर इंटू दो मतलब दस और एक सौ ग्यारह सौ पचास रुपया में बेचता तब लाभ प्रतिशत कितना होता। देखिए तो नौ सौ सड़सठ रुपया का सामान को ग्यारह सौ पचास में बेचते हैं हम लोग तब कितना का लाभ होता। तो आप यहाँ पर देखिए तो कितना का लाभ होता है देखिए आप माइनस कर लीजिए इसमें से, तो लगभग भी नहीं निकालना है आपको, लगभग निकालेंगे तो क्या हो जाएगा देखिए नौ सौ सड़सठ से माइनस कीजिए तो ये जाएगा आपका तीन, ये हो जाएगा कितना चौदह, आठ, ये हो जाएगा दस, एक, एक सौ तिरासी रुपया, एक सौ तिरासी डिवाइड कर दीजिए कितना नाइन हंड्रेड सिक्सटी सेवन के आसपास से। तो आप इसको यहाँ से देख सकते हैं तो कितना का देखिए हानि तो होगा नहीं होगा, कितना आप इसको लाभ देखिए लगभग लगभग बीस परसेंट के आसपास को हंड्रेड से मल्टीप्लाई किए लगभग क्या दुनिया अठारह मतलब बीस परसेंट के आसपास एक ही ऑप्शन दिया हुआ है, जो कि करेक्ट आंसर क्या होगा ऑप्शन नंबर चार होगा। थोड़ा सा कैलकुलेटिव है इस तरह क्वेश्चन को, कैलकुलेशन में टाइम लग सकता है आपको, ये डिपेंड आपको करता है कितना कैलकुलेट आप फास्ट कर सकते हैं। देखिए अगला सवाल क्वेश्चन नंबर तेरह है, डिस्काउंट स्कीम के तहत बीस प्रतिशत की छूट देने के बाद भी दस प्रतिशत का लाभ होता है, बताना है कि अंकित मूल्य क्रय मूल्य से कितना प्रतिशत अधिक है। देखिए अगर हम क्रय मूल्य को मान लेते हैं सौ रुपया, ठीक, तो हमें देखिए दस प्रतिशत का लाभ होता है, मतलब सेलिंग प्राइस को कितना होगा, हो गया होगा दस परसेंट लाभ के लिए एक सौ दस रुपया। तो अंकित मूल्य क्या हो जाएगा, अंकित मूल्य क्या हो जाएगा, क्योंकि क्या कहा गया है बीस प्रतिशत की छूट देता है, बीस परसेंट का छूट का मतलब एक बट्टे पाँच, मतलब पाँच रुपये के सामान को चार रुपये में बेचा जाता है, मतलब चार रुपया एक सौ दस बट्टे चार इंटू पाँच, मतलब पाँच सौ पचास बट्टे चार क्या हो जाएगा इसका मार्क प्राइस हो जाएगा। पूछा क्या गया है हम लोगों से अंकित मूल्य से, सॉरी हाँ अंकित मूल्य, ये ये बताइए कि अंकित मूल्य क्रय मूल्य से कितना प्रतिशत अधिक है। क्रय मूल्य कितना है सौ रुपया, तो ये कितना प्रतिशत अधिक है, तो कितना हो जाएगा चार सौ माइनस सौ मतलब एक सौ पचास बट्टे चार, इतना अधिक है तो हंड्रेड का कितना परसेंट होगा, ये हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया तो बराबर होगा एक सौ पचास बट्टे चार मतलब पचहत्तर बट्टे दो मतलब सैंतीस पॉइंट पाँच, ठीक है, सैंतीस पॉइंट पाँच इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक, क्वेश्चन नंबर तेरह कंप्लीट। चौदह चौदह को देखिए क्वेश्चन नंबर में, एक वस्तु को नौ सौ रुपया में बेचने पर अर्जित लाभ उसी वस्तु को चार सौ पचास रुपया में बेचने पर हुई हानि का दो गुना है। देखिए पहले तो आपको मानना पड़ेगा सीपी क्या है, सीपी हम मान लेते हैं यहाँ पर एक्स, ठीक है। अब देखिए नौ सौ रुपया में बेचा तो लाभ होता है, मतलब यहाँ पर क्या होगा नौ सौ रुपया सीपी से ज्यादा होगा, नौ सौ माइनस एक्स, इस पे जो लाभ होता है उसी व्यक्ति को अगर हम चार सौ पचास में बेचे तो हानि होता है, मतलब यहाँ सीपी ज्यादा होगा तो सीपी चार एक्स माइनस चार सौ पचास, इसका जो हानि होता है उससे क्या है उसका दोगुना है, मतलब जो प्रॉफिट इससे होता है इसके हानि से क्या होता है दोगुना होता है। तो यहाँ से आप सॉल्व कर लीजिए तो आपका क्या हो जाएगा, देखिए नौ सौ माइनस एक्स ये हो जाएगा कितना टू एक्स, ये हो जाएगा टू एक्स हो जाएगा नौ सौ इधर हो जाएगा तो मतलब कितना हो जाएगा अठारह सौ, ये हो जाएगा टू एक्स और माइनस एक्स चलेगा तो कितना होगा थ्री एक्स, एक्स का वैल्यू मतलब सीपी आपका आ गया छः सौ रुपया। अगर सीपी छः सौ रुपया है, क्वेश्चन में कहा पच्चीस प्रतिशत लाभ प्राप्त कमाने के लिए कितना में बेचना पड़ेगा, पच्चीस प्रतिशत लाभ का मतलब आपका हो जाएगा पाँच बट्टे चार, ठीक है, एक सौ पचास इंटू पाँच मतलब सात सौ पचास, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट होगा। ठीक, अगला क्वेश्चन में देखिए पंद्रह में, एक कर्मचारी के वेतन में पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि और फिर पच्चीस प्रतिशत की कमी की जाती है तो वेतन में कितने प्रतिशत की वृद्धि या कमी होगी। ठीक है, तो देखिए पहले वेतन था एक सौ रुपया, फिर एक सौ पचास सॉरी पंद्रह परसेंट बढ़ा देंगे तब एक सौ पंद्रह हो जाएगा। ठीक, फिर क्या करते हैं इसमें पचहत्तर प्रतिशत की कमी हो जाती है, पचहत्तर सॉरी पच्चीस परसेंट की कमी का मतलब क्या होगा, पहले का पचहत्तर परसेंट ही दिया जाएगा या फिर इसको बोल सकते हैं तीन बट्टे चार ही वेतन अब हो जाएगा। ठीक है, तब इसको आप डिवाइड कर लीजिए, मल्टीप्लाई करिए कितना होगा पहले तीन सौ पैंतालीस बट्टे।
चार। तो ये कितना हो जाएगा, तीन सौ पैंतालीस को चार से डिवाइड कीजिएगा तो आपका हो जाएगा ये नौ चौका छत्तीस नहीं आठ चौका बत्तीस, बत्तीस ये हो जाएगा पच्चीस, छः पॉइंट टू फाइव, ठीक, मतलब थर्टीन पॉइंट सेवन फाइव, ये होगा थर्टीन पॉइंट सेवन फाइव की कमी हो जाएगी, ठीक है, कमी होगा, वृद्धि तो होना ही नहीं था। अगर आपके पास समय नहीं होता है, मान लेते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं तो देखिए आप पहले इसको ऐसे भी कर सकते थे, पंद्रह परसेंट की पहले वृद्धि हुई, फिर पच्चीस परसेंट की कमा दिया, तो मतलब ज़्यादा कम गया, मतलब वृद्धि होने का कोई सवाल बनता ही नहीं है, कमी होगा, दोनों में से एक ऑप्शन करेक्ट होना है। तो आप देखिए अगला सवाल है हमारा, यदि सामान छह सौ रुपया में खरीदा जाता है और उसका पांचवा हिस्सा, देखिए मतलब छह सौ रुपया का कोई सामान है, इसका पांचवा पांचवा हिस्सा कितना हो जाएगा, एक सौ बीस रुपया। एक सौ बीस रुपये को बीस प्रतिशत की हानि पर बेचा जाता है, मतलब एक बट्टे पाँच का सामान है तो कितना हो जाएगा, इसको चार बट्टे पाँच में इसको बेचने हैं, ठीक है। तो चौबीस हो जाएगा ये, चौबीस पंच एक सौ बीस मतलब छियानवे, मतलब छियानवे में इसको बेच दिया एक बट्टे पांचवा हिस्सा को। अब कहा गया है तो शेष को कितने प्रतिशत लाभ पर बेचा, बेचा जाना चाहिए ताकि पूरे लेन देन में तीस प्रतिशत की लाभ होना है। मान लेते हैं इसको एक्स रुपया में बेचा जाता है, तो कहा गया इसको कितने प्रतिशत लाभ पे बेचा जाए जिससे क्या होगा पूरे लेन देन में तीस प्रतिशत का लाभ, मतलब छह सौ रुपया का कोई सामान है, तीस प्रतिशत लाभ का मतलब इतना में आपको बेचने होंगे, मतलब सात सौ अस्सी रुपया में इसको बेचने होंगे, ठीक है। तो अब कहा गया देखिए छियानवे रुपया आ गया है, अब कितना हो जाएगा आपका वन फिफ्थ, तो आपका आ गया कितना भैया छियानवे रुपया में, सात सौ अस्सी में इसको क्या हो गया अब इसका लाना है। तो कैसे होगा देखिए, पहले आप एक्स का वैल्यू निकाल लीजिए, तो एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा सात सौ अस्सी माइनस छियानवे, ठीक है। तो कितना हो जाएगा देखिए आप इसको एक सौ माइनस करेंगे कितना होगा छह सौ अस्सी, लेकिन क्या होगा चार एक्स्ट्रा माइनस करेंगे तो कितना होगा छह सौ चौरासी आपको लाने हैं, ठीक है। तो एक सौ बीस तो इसको माइनस कर देंगे, बचा कितना इसमें चार सौ अस्सी। अब क्या है चार सौ अस्सी का सामान को कितना प्रतिशत अधिक में बेचा जाए, जिसके कारण से क्या होगा चार सौ छह सौ चौरासी रुपया होगा। तो कितना होगा देखिए दो सौ चार, दो सौ चार रुपया एक्स्ट्रा बेचना पड़ेगा, कितना चार सौ चौरासी को। यही आपको सॉल्व करना है और आपका आंसर आ जाएगा। देखिए सॉल्व की चार से काटिए पहले, चार पंचे बीस, चार एकम चार, बार चौका अड़तालीस, चार एकम चार, ठीक। अब फिर कट जा सकता है क्या, नहीं कटेगा। एक सौ इक्कीस आया नीचे में, एक सौ इक्कीस से डायरेक्ट इसको डिवाइड कीजिए, इक्यावन सौ है तो मतलब चालीस के आसपास आएगा आपका आंसर, बात चौका अड़तालीस, एक चालीस पॉइंट समथिंग, जो कि ऑप्शन नंबर टू में दिया हुआ है, ठीक है। चलिए अब हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देख सत्रह नंबर क्वेश्चन में है दिनेश अपने, सत्रह नंबर क्वेश्चन में है दिनेश अपने ग्राहकों को रेन कोट पर पंद्रह प्रतिशत की छूट प्रदान करता है और फिर क्या है पच्चीस प्रतिशत का लाभ कमाता है। आठ सौ रुपया के अंकित मूल्य पर रेन कोट की वास्तविक कीमत क्या है। देखिए आठ सौ रुपया का अंकित मूल्य है, इस पे क्या है पंद्रह प्रतिशत की छूट, मतलब पंद्रह परसेंट का मतलब इसका हो जाएगा एक सौ बीस रुपया, तो एक सौ बीस रुपया कम कर देंगे तो कितना जाएगा ये छह सौ अस्सी रुपया, छह सौ अस्सी रुपया है इसका क्या।
एसपी छह सौ अस्सी रुपये में बेचने के बावजूद भी क्या है, पच्चीस प्रतिशत का लाभ कमाता है। पच्चीस परसेंट का मतलब एक बट्टे चार, मतलब इसको पाँच रुपया में बेचने होंगे चार रुपये के सवाल को, सामान को। तो पाँच का वैल्यू इतना दिया, चार का वैल्यू आपको निकालना है। तो सीपी आपको यहाँ से आ जाएगा छः सौ अस्सी बट्टे पाँच इंटू चार, यही आपको सॉल्व करना था। ठीक है, इसको दो से मल्टीप्लाई कीजिए, इसको दो से मल्टीप्लाई कीजिए, हो जाएगा आपका दस से जीरो कैंसिल, अड़सठ को आठ से मल्टीप्लाई कीजिए, आठ सात तो हो जाएगा आठ आठ चौंसठ, चार आठ आठ चौक अड़तालीस, चार अड़तालीस चार हो जाएगा आपका बावन। ठीक है, तो पाँच सौ चौबीस, एक मिनट, आठ आठ चौसठ का चार छः, आठ छः चौसठ छः, आठ छः अड़तालीस छः चौवन, तो पाँच सौ चौवालीस आएगा, सही कर लिया था इसको, पाँच सौ चौवालीस का करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अठारह नंबर में देखिए, किसी वस्तु का सूची मूल्य निर्धारित कीजिए यदि उसका दस प्रतिशत की छूट सौ रुपया होती है। देखिए दस प्रतिशत की छूट जो है ये सौ रुपया होती है, तो हंड्रेड परसेंट का मतलब कितना होगा, यही पूछा गया है, तो कुछ है ना, इसको दस से मल्टीप्लाई कर दीजिए हजार रुपया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर उन्नीस को देखिए, एक दुकानदार एक वस्तु पर बीस प्रतिशत की छूट देती है। ठीक है, छह सौ रुपया के अंकित मूल्य वाली वस्तु का विक्रय मूल्य निकालना है। देखिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस, इस तरह के बहुत सारे हम क्वेश्चन इससे पहले करवा चुके हैं, इसको आपको सॉल्व करना है, काफी आसान सवाल है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है बिना पेन पेपर का यूज किए हुए। चलिए अगले क्वेश्चन को देखिए, सात सौ पचास, सत्रह सौ पचास का बीस परसेंट मतलब एक बट्टे पाँच, फिर इसका दस परसेंट, बस सत्रह सौ पचास है, ये जीरो से जीरो जगह कैंसिल, सत्रह सौ एक सौ पचहत्तर को पाँच से आप डिवाइड कीजिए, आपका आंसर आ जाएगा पैंतीस। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, एक व्यक्ति चावल को दस प्रतिशत लाभ पर बेचता है और वास्तविक माप से बीस परसेंट कम वजन का उपयोग करता है, तो लाभ प्रतिशत निकालने। सेम टाइप्स के क्वेश्चन को इससे पहले भी हम करवा चुके हैं इसी सेशन में, इसको कैसे सॉल्व करना बताए थे हम, दोनों को पहले ऐड कर लीजिए। ठीक है, तो कितना जाएगा तीस बट्टे कितना जाएगा, वजन में कितना कम किया है बीस परसेंट, तो उसको हंड्रेड माइनस कर लीजिए, कितना जाएगा अस्सी, इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर लीजिए, ये आपका आ जाएगा मतलब थर्टी सेवन पॉइंट फाइव इसका आंसर हो जाएगा। इस तरह के सवाल को ऐसे भी आप करेक्टली जल्दी से सॉल्व करके निकल सकते हैं आसानी से। बेसिक इसका हम पहले क्वेश्चन बता दिए हैं, तो आप वहां से आप देख सकते हैं एक बार फिर। देखिए अब क्या है, किसी उत्पाद का विक्रय मूल्य ऐसा है कि विक्रेता को क्रय मूल्य पर बीस प्रतिशत का लाभ होता है, तो विक्रय मूल्य का क्रय मूल्य से अनुपात क्या है, क्या है, हलवा सवाल है। कहा क्या गया है, यदि उत्पाद का विक्रय मूल्य ऐसा है कि विक्रेता को क्रय मूल्य पर बीस प्रतिशत का लाभ होता है, मतलब अगर सीपी अगर सौ रुपया है या फिर ऐसे बोल दे तो एसपी कितना जाएगा एक सौ बीस रुपया का गया, विक्रय मूल्य का क्रय मूल्य से अनुपात निकालना है, एक सौ बीस बट्टे छह मतलब छह बट्टे पाँच इसका आंसर होगा। चलिए तेईस नंबर को देखना है, एक वस्तु का क्रय मूल्य अंकित मूल्य का चौसठ परसेंट है, मतलब अंकित मूल्य का चौसठ परसेंट। देखिए अगर सीपी अगर एमपी अगर हम मान लेते हैं हंड्रेड रुपया, तो क्रय मूल्य कितना हो जाएगा चौसठ रुपया। अब कहा गया बीस प्रतिशत की छूट देने के बाद लाभ की गणना करना, इस पर अगर हम बीस परसेंट की छूट दे देते हैं तो एसपी कितना जाएगा हमारा अस्सी रुपया कितने प्रतिशत का लाभ हुआ? तो चौसठ रुपया का सामान को अस्सी रुपया में बेचा मतलब सोलह रुपया का लाभ हुआ। कितना परसेंट हुआ? सोलह बटे चौसठ इंटू हंड्रेड, मतलब चार से काट लीजिए, मतलब पच्चीस परसेंट इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस को देखिए, एक फल व्यापारी एक निश्चित मूल्य पर आम बेचकर पच्चीस प्रतिशत का लाभ कमाता है। ठीक, अब कहा गया यदि वह प्रत्येक आम पर तीन रुपया का अधिक मूल्य लेता है, देखिए अगर पच्चीस प्रतिशत लाभ कमाता है, अगर फिर इस पे हम कह दें तीन रुपया और ले ले तो यही लाभ कितना हो जाता है, चालीस परसेंट, चालीस प्रतिशत हो जाता है। तो मतलब पंद्रह प्रतिशत का वैल्यू आपको कितना दिया हुआ है, पंद्रह प्रतिशत का वैल्यू आपको दिया हुआ है तीन। तो पूछा गया है आम का क्रय मूल्य कितना होगा, पंद्रह प्रतिशत का वैल्यू तीन, तो एक प्रतिशत का वैल्यू हंड्रेड परसेंट का वैल्यू आप निकाल लीजिए, मतलब कितना होगा तीन बट्टे पंद्रह इंटू हंड्रेड, मतलब तीन पाँच पंद्रह, पाँच से इसको हंड्रेड कर लीजिए, मतलब बीस, यानी कि बीस रुपया क्रय मूल्य इसका आ जाएगा। ठीक है, बहुत शानदार सवाल था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव और यह लास्ट सवाल है। देखिए एक वस्तु का अंकित मूल्य सोलह सौ रुपया है, लेकिन रोहन को बीस प्रतिशत की छूट मिलती है। अंकित मूल्य सोलह सौ रुपया है, अगर मान ले हम अंकित मूल्य मतलब एमपी सोलह सौ रुपया है, तो इसका बीस परसेंट छूट का मतलब कितना हो जाएगा, चार बट्टे पाँच, ये ना चार बट्टे पाँच हो जाएगा इसका सोलह सौ। तो इसको दो से मल्टीप्लाई कीजिए, इसको भी दो सौ सोलह आठ एक सौ अट्ठाईस, मतलब बारह सौ अस्सी हो जाएगा इसका एसपी। अब कहा गया है वह सोलह सौ रुपया में वस्तु को बेचता है, बेचा होता तो रोहन का लाभ प्रतिशत निकालना है, अगर वही
लाभ कितना होगा। तो करना कुछ भी नहीं, देखिए बारह सौ अस्सी रुपया बीस परसेंट छूट देने के बाद आया, लेकिन कहा गया अगर इसको सोलह सौ रुपये में बेचता है तो कितना लाभ होगा, तो बारह सौ अस्सी के ही कंपेरिजन पे इसको आप लाभ निकाल सकते हैं, क्योंकि आपको सीपी का वैल्यू कहीं दिया ही नहीं हुआ है। ठीक है, तो आप इसी को आप सीपी मान लेंगे तो लाभ प्रतिशत आपका आ जाएगा। लाभ कितना आ जाएगा, तो आपका हो जाएगा यहाँ से तीन सौ बीस, तीन सौ बीस बट्टे बारह सौ अस्सी इंटू हंड्रेड, यही इसको आप सॉल्व कीजिएगा तो आपका आंसर आ जाएगा। तो देखिए आप काट लीजिए इसको, सोलह दूनी बत्तीस, सोलह आठ एक सौ अट्ठाईस, मतलब दो सौ बट्टे आठ, मतलब पच्चीस प्रतिशत का लाभ होगा। ठीक है, इस तरह आपका पच्चीस क्वेश्चन सारा सवाल को क्लियर कर दिया है। उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।